Hello everyone, welcome to studynatic. मैं हूं पूजा मेहता और ये है मेरा YouTube चैनल। आज यहां पर हम पढ़ने वाले हैं change in profit sharing ratio among the existing partners. अभी तक हमने क्या-क्या पढ़ लिया है? अकाउंटिंग फॉर पार्टनरशिप फर्म, जिसमें हमने क्या समझा था कि partners किस तरह से फर्म को स्टार्ट करते हैं, वो अपने प्रॉफिट का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे करते हैं, कैसे पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट बनाया जाता है, ये सब हमने उस चैप्टर में समझा था। उसके बाद हमने समझी गुडविल, गुडविल का वैल्यूएशन करना क्यों इंपॉर्टेंट है, कौन-कौन सी मेथड होती है गुडविल के वैल्यूएशन करने की, ये सब भी हम हमारे प्रीवियस वीडियोस में देख चुके हैं। यदि अभी तक आपने इन दोनों चैप्टर्स को नहीं समझा है तो आप मेरी प्लेलिस्ट में चले जाइए, बिल्कुल न्यू सेशन के मैंने नए-नए वीडियोस वहाँ पर अपलोड किए हुए हैं, तो आप उन्हें देखकर समझ सकते हैं। आज यहाँ पर हमने चैप्टर जो हमारा नेक्स्ट चैप्टर है उसे कवर करना है, लेकिन उसका आज सिर्फ हम करेंगे इंट्रोडक्शन पार्ट, क्योंकि यहाँ पर मैं छोटे-छोटे से वीडियोस लेकर आती हूँ जिसे हम video 1 और जितने भी video 2, 3, 4 जितने वीडियोस उस चैप्टर में बन सकते हैं उस तरह के मैं वीडियोस बनाती हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। आज यहाँ पर हम समझने वाले हैं बिल्कुल इंट्रोडक्शन को, उसके अलावा हम यहाँ पर आज कुछ नहीं समझेंगे। आज हम समझेंगे कि change in profit sharing ratio क्या होता है। तो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। व्यूज़ तो बहुत सारे आते हैं लेकिन सब्सक्रिप्शन कम होता है, तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अब सबसे पहले तो हम थोड़ा सा रिकेप ये कर लेते हैं कि हमने हमारे जो फर्स्ट चैप्टर है उसमें ये पढ़ा था कि जब दो या दो से ज़्यादा लोग मिलके, कोई भी दो व्यक्ति या दो से ज़्यादा व्यक्ति मिलके, ठीक है ना, मोर देन टू, एक फर्म खोलते हैं तो उस फर्म को क्या कहा जाता है? पार्टनरशिप फर्म। क्या कहा जाता है? पार्टनरशिप फर्म। अब ये जब पार्टनरशिप फर्म स्टार्ट होती है तो ये दो पार्टनर, हम सपोज कर लेते हैं कि एक फर्म खुली है, उसके ये दो पार्टनर हैं, ठीक है, एक है ए, एक है बी, ठीक है। इन दोनों ने मिलकर एक फर्म खोली है और वो पार्टनरशिप फर्म है क्योंकि दो लोग हैं। अब इन्होंने अपनी फर्म में एक रिटर्न एग्रीमेंट तैयार किया है जिसमें इन्होंने वो सारी चीज़ें लिखी हैं जो पार्टनरशिप के लिए इम्पॉर्टेंट है। उस रिटर्न एग्रीमेंट को और क्या कहा जाता है? पार्टनरशिप डीड कहा जाता है, ठीक है। अब उस पार्टनरशिप डीड में ये वो भी लिखते हैं कि जो प्रॉफिट होगा उसका डिस्ट्रीब्यूशन ये दोनों पार्टनर आपस में कैसे करेंगे, किस रेशो में करेंगे। हो सकता है वो इक्वली करें वन इज टू वन, हो सकता है वो थ्री इज टू वन करें, हो सकता है वो टू थ्री इज टू टू करें। कोई भी रेशो में वो डिस्ट्रीब्यूशन कर सकते हैं, लेकिन जिस भी रेशो में करेंगे उसे वो कहाँ पे लिखेंगे, पार्टनरशिप डीड में। ठीक है, यहाँ तक तो पता है मैडम हमें। अब लेकिन कभी-कभी क्या होता है, ये जो रेशो है, ठीक है, ये चेंज करने की नौबत आ जाती है, इन रेशो को चेंज करने की नौबत आ जाती है। तो अब जब वो इन रेशो को चेंज करना चाहते हैं तो उन्हें पार्टनरशिप डीड को भी चेंज करना पड़ेगा। अब जब वो पार्टनरशिप डीड को चेंज करते हैं तो उस स्थिति को क्या कहते हैं? उस स्थिति को कहा जाता है Reconstitution of firm. क्या कहा जाता है? Reconstitution of firm. क्या बोलते हैं, फिर से सुनिए, Reconstitution of firm मतलब फर्म वही है, फर्म में कोई परिवर्तन नहीं हुआ है, लेकिन जो पार्टनरशिप डीड बनी थी उसमें परिवर्तन हुआ है। क्यों? क्योंकि भैया वो पार्टनरशिप रेशो चेंज करना चाहते हैं। तो क्या सिर्फ पार्टनरशिप रेशो चेंज करने पर ही Reconstitution of firm होता है? नहीं, ऐसा नहीं है। रिकॉन्स्टिट्यूशन firm होने के और भी कई कारण हैं। सबसे पहला कारण तो मैंने क्या बताया, change in profit sharing ratio. क्या है पहला? Change in profit sharing ratio. Second, admission of partner. Third, death of partner. Fourth, retirement of partner. Fifth, amalgamation of partnership firm. ये पांच अन्य कारण हैं जिसके कारण Reconstitution of firm होता है। ठीक है ना, Reconstitution of firm होता है जब profit sharing ratio में चेंज किया हो, जब किसी नए पार्टनर का एडमिशन हुआ हो, सपोज ए और बी पार्टनर है, यदि कोई नया सी पार्टनर का एडमिशन होता है तब भी Reconstitution of firm होता है। जब किसी पार्टनर की डेथ हो जाती है तब भी Reconstitution of firm होता है। यदि कोई पार्टनर की एज हो गई और वो बोल दे कि अब मैं फर्म में काम नहीं करूँगा, मुझे रिटायरमेंट दे दो, तब भी Reconstitution of firm होता है। और अमालगमेशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म, मतलब जब दो या दो से ज़्यादा फर्म आपस में मिल के एक फर्म बनती है, उस समय भी Reconstitution of firm होता है। तो ये पांच स्थितियां ऐसी हैं जब Reconstitution of firm होता है और जो पार्टनरशिप डीड बनाई गई है उसमें चेंजेस होते हैं। ठीक है, अब ये जो चैप्टर है वो है पॉइंट नंबर 1 वाला। ये जो बाकी के चैप्टर हैं वो हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन ये प्रॉपर चैप्टर है change in profit sharing ratio among the existing partner. तो अब हम इसके बारे में कुछ जान लेते हैं। तो यहाँ पर हम क्या पढ़ने वाले हैं, change in profit sharing ratio among the partners. ठीक है, ये कब होता है, जब Reconstitution of firm होता है। अब हम सपोज कर लेते हैं ए एंड बी दो पार्टनर हैं, इनका profit sharing ratio है थ्री इज टू टू। ठीक है, ये दो पार्टनर हैं, इनका जो profit sharing ratio है थ्री इज टू टू है। ये जब पार्टनरशिप डीड बनी थी स्टार्टिंग में, तब 3 भाग किसको मिलता था, ए को, और, अ, बी को मिलता था 2 भाग। ठीक है, अब भैया बी ने बोला कि यार मैं भी सा-, बिल्कुल इक्वल हार्डवर्क करता हूँ, फिर भी मुझे कम पार्ट मिलता है और तुम्हें ज़्यादा मिलता है, तो अब हमें इक्वली प्रॉफिट शेयर कर लेना चाहिए। ठीक है, तो इन्होंने क्या किया, Reconstitution of firm किया और जो profit sharing ratio है वो इक्वली कर दिया, मतलब वन इज टू वन में। ठीक है, अब पहले क्या था, ए का भाग 3, अब बी का भाग कितना था, 2। ठीक है, तो पहले लेस किसको मिलता था, बी को, और ए को क्या मिलता था, मोर। ठीक है, ए को ज़्यादा मिलता था, बी को लेस मिलता था। समझ में आ रहा है ना, ए को ज़्यादा मिलता था, 3 पार्ट मिलता था, और बी को 2 पार्ट मिलता था। अब जब दोनों को इक्वली मिलेगा तो नुकसान किसका होगा, ए का होगा कि बी का होगा? तो नुकसान किसका होगा, ए का। तो ए का जब नुकसान होगा तो इस नुकसान को कहा जाएगा सेक्रीफाइस। इस नुकसान को क्या कहा जाएगा, accounts की लैंग्वेज में इस नुकसान को कहा जाएगा सेक्रीफाइस। और जो पार्टनर सेक्रीफाइस कर रहा है उसे कहा जाएगा सेक्रीफाइसिंग पार्टनर। ठीक है, ए को ज़्यादा मिलता था, बी को कम मिलता था, दोनों ने डिसाइड किया कि दोनों को बराबर मिलेगा।
अब ए को पहले ज़्यादा मिल रहा था, बी को कम मिल रहा था, तो अब ए को कम मिलने लगेगा, ठीक है ना, बी के बराबर मिलने लगेगा, लेकिन जो पहले मिलता था उससे कम मिलने लगेगा, ठीक है। तो वो अपने पास से पैसा सेक्रीफाइस कर रहा है ना, दे रहा है ना बी को, क्योंकि दोनों को इक्वल चाहिए, तो ये कौन हो गया? सेक्रीफाइस करने वाला, और इसे बोलेंगे सेक्रीफाइसिंग पार्टनर। क्लियर हुआ? अब बी कौन है? बी के पास पैसा आ रहा है, तो बी कौन है? गेनिंग पार्टनर। बी कौन है बच्चों? गेनिंग पार्टनर। तो बी को क्या बोलेंगे हम? गेन करने वाला, गेनिंग पार्टनर। जो पैसा पहले ज़्यादा ले रहा था फिर उसका पैसा कम हो रहा है, तो वो होता है सेक्रीफाइसिंग पार्टनर। और जो पैसा पहले कम ले रहा था और अब ज़्यादा लेगा तो वो होगा गेनिंग पार्टनर। क्लियर हुआ यहाँ तक? तो पहले रेशो था थ्री इस टू टू, अब है वन इस टू वन। अब ए सेक्रीफाइस कर रहा है और बी गेन कर रहा है, ये तो हमें पता चल गया, लेकिन कितना, तो ये कैसे पता चलेगा? इसका एक फॉर्मूला है। क्या है फॉर्मूला? सेक्रीफाइसिंग या gaining partner share is equal to old profit share minus new profit share. ठीक है, old profit share minus new profit share. ठीक है, ये एक फॉर्मूला है, इसे आप नोट कर लीजिए। तो ए का पुराना शेयर कितना है? थ्री बाय फाइव, और बी का कितना है? टू बाय फाइव। कैसे निकला? थ्री और टू को प्लस कर देते हैं, यहाँ पे थ्री इस टू टू है तो थ्री बाय फाइव और टू बाय फाइव। इसी तरह से ये वन इस टू वन में करेंगे, one by two, one by two. अब ये क्या हो गए? ओल्ड शेयर थ्री बाय फाइव और टू बाय फाइव, ये ओल्ड शेयर है ना, थ्री इस टू टू का रेशो था, तो हमने ये लिख दिए पहले। अब इसमें से new profit sharing ratio minus करेंगे तो वन बाय टू को माइनस कर देंगे, इसमें से वन बाय टू को माइनस कर देंगे। अब इनका एलसीएम निकालिए, टेन, सिक्स माइनस फाइव, तो यहाँ पर आया वन बाय टेन और यहाँ पर टेन, फोर माइनस फाइव मतलब माइनस वन बाय टेन। अब यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखना है, ये है वन बाय टेन, ये है माइनस वन बाय टेन। क्यों है माइनस? क्योंकि फाइव बड़ा है ना। यहाँ पर सिक्स माइनस फाइव था, यहाँ पर फोर माइनस फाइव है, तो फाइव बड़ा है तो यहाँ माइनस वन बाय टेन, यहाँ पर प्लस वन बाय टेन। तो जो नेगेटिव वाला है, ठीक है, जो नेगेटिव वाला है वो है गेनिंग पार्टनर और जो पॉजिटिव वाला है वो है सेक्रीफाइसिंग पार्टनर। ठीक है, तो हमें यहाँ पर ये चीज़ ध्यान रखना है कि गेनिंग पार्टनर नेगेटिव वाला होता है और सेक्रीफाइसिंग पार्टनर पॉजिटिव वाला होता है। आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। ठीक है, इस तरह चेंजिंग profit sharing ratio में सेक्रीफाइसिंग पार्टनर और गेनिंग पार्टनर को मालूम किया जाता है। ठीक है, अब इनको मालूम करने के बाद क्या करना होता है, इनको मालूम करने के बाद कुछ हमको एडजस्टमेंट करने होते हैं। ठीक है, वो एडजस्टमेंट कौन-कौन से होते हैं उन्हें और देख लेते हैं। हर एडजस्टमेंट का मैं एक वीडियो बनाकर लेकर आऊँगी और उसे प्रॉपर तरीके से समझाऊंगी। आज सिर्फ मैंने इंट्रोडक्शन में आपको बताया है, आई होप आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो ये क्या होते हैं, ये होते हैं एडजस्टमेंट जो change in profit sharing ratio को करते समय करने पड़ते हैं। पहला होता है determination of sacrificing and gaining ratio. ठीक है, हमें पता करना कि कौन सेक्रीफाइसिंग पार्टनर है, कौन सा गेनिंग पार्टनर है। ठीक है, वो तो मैंने अभी आपको समझा ही दिया है, थोड़ा सा ही समझाया है, उसमें और भी चीज़ें हैं। नेक्स्ट होता है अकाउंटिंग ऑफ गुडविल। गुडविल का वैल्यूएशन हमने जो अपना हमारे पिछले चैप्टर में समझा था उसी से रिलेटेड ये रहता है। यदि आपने उसकी सारी मेथड, सारे फॉर्मूलाज अच्छे से समझ लिए हैं तो यहाँ भी आपको कोई डिफिकल्टी नहीं होगी। Accounting of reserve accumulated profit and loss. Her organisation थोड़ा सा रिजर्व रखती है, ठीक है, तो उस रिजर्व से कैसे आप प्रॉफिट में उस समय डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे वो हम इस टॉपिक में समझेंगे। Revaluation of assets and reassessment of liabilities, ये भी एक एडजस्टमेंट है। एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल, ये इसका लास्ट एडजस्टमेंट है। तो इसमें टोटल ऐसे फाइव पॉइंट हैं। मैं पांच वीडियो और लेकर आऊँगी, हर पॉइंट का एक वीडियो रहेगा। आप बहुत अच्छे से वहाँ पर अपने कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हैं। आज मैंने पूरा इंट्रोडक्शन पार्ट इसका समझा दिया है, आई होप आपको समझ में आ गया हो। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thank you.